हेलो स्टुडेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप पस्वागत है डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदर सिंग राजावत और आज हम देखने वाले हैं हमारे आरस अगरवास सोलुशन्स में एक्सेसाइज वन सी का क्योस्टन नमब सब्ट्रेक्ट करें जिससे कि जो रिजल्ट है वो कितना मिल जाए माइनस का वन अपून सिक्स मिल जाए तो हमारे को वो नमबर फाइंट करने है तो हम क्या करते हैं कि उस नमबर को कुछ माल लेते हैं let the number which should be which should be subtracted be x माल लो कि वो नमबर क्या है एक्स है अब according to question क्या होगा कि हमें इस में से क्या subtract करें जिससे कि ये मिल जाए तो हमने उस नमबर को x माना तो question क्या according क्या बनेगा minus 3 upon 3 में से अगर x को subtract कर दिया जाए जो मने माना है तो मारा result कितना आना चाहिए minus 1 upon 6 I hope आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा कि मैंने कैसे लिखा है question में जो बोल रहा था वो ही बुल लिखा है मैं आमने वह नमबर मान लिया कि x है उसने बोला कि इसमें से उसको subtract करने पे कितना आना चाहिए 6 हो जाएगा और ये minus का x उससाइड जाके क्या हो जाएगा प्लस का x हो जाएगा I hope ये आप लोगों को पता होगा कि plus का उदर जाके minus का हो जाता है और minus उदर जाके plus का हो जाता है 7th class में भी थोड़ा बहुत इसके बारे में linear equation in one variable में आपने पढ़ा होगा तो देखो अब ये वाली साइड इसके बराबर है तो मैं एक काम कर देता हूं x को इस साइड लिखो या उस साइड बराबर है तो मैं x को इस साइड लिख देता हूं और उस साइड क्या है दोनों में 6 से जिवाइड करोगे 1 को 1 से मल्टीप्लाइम करेंगे तो 1 माइनस 6 प्लस 1 करोगे तो माइनस 3 ऐपन 6 आगया आगे 6 करोगे तो क्या होगा 1 एम गारिए माएनस 2 टाइम हो गया उपर तो 1 टांव गया और नीचे 3 से क्या हो änger टू टσιु टाइम ड़िए में मारा जो को कोई चीज समझ में आ गई होगी इसे के साथ हमारा क्येस्टन नमबर 13 फिनिस हो गया अब क्येस्टन नमबर 4 क्या है वो द्यान से समझना इसके अंदर टोटल साथ क्योंस दिये वे इन क्योंस को इसे सोल करने के लिए आप लोगों को को सब्सट पता होने रहे अगर अब भी तक आप लोगोंने मरे कॉंसर्प वीडियो को नहीं देखा है तो उन को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो देखो पहला क्या है कि विच एस इन इणिटिटव इंवर्स धि कोई ऐसा नंबर जैसे यह कोई एक इंबर करो जिस्के वही नंबर आजाए यजये सब्सक्राइब कोन से नंबर खुदका एडिटिव इनबर्स वहता तो देखो जीरों में अगर में 08 अंधिंवर्स में गलत्द बता दिया अप जीरों कोई एक नमबर है तो उसमें ऐसा क्या एंड करें कि 0 आ जाए मैं आप लोगों को मैंने एडिटिव इंटिटी बता दिया थे किसी नम्बर में क्या एड करें तो उसका negative add कर दो तो मैं क्या मिलेगा जीरो तो यह पर जिरो मिला है उसने क्या बना विच रहस्था नंबर इस ओडिटीव कुद का एडिटीव इंवर्स है तो इसका एडिटीव इन्वर्स तो क्या है माइनस का ए है तो यह सेम थोड़ी नह लो रहा तो जीरोniejsze में दोंचले पर बना सकते हो ठीक güre का यह całै होता है जीरो बनकोगंसा याद रख नहीं हिएakah बना सकते हो हूं धित्या руки होता है जीरो ही होता इस इस डिफरेंस प्रेश नंपर रियत Il commentary पढ़ी थी तो पहली property पढ़ी ती closer property closer property क्या कहती थी कि अगर हम दो रेषनल नंबर का addition करें sub traction करें multiplication करें तो जह नया number मिलेगा हमारे को भी रैस्नल नमबर मिलता है तो उसने यही तो बोला difference of two rational number is rational number rational number का difference भी क्या होता है rational number कौन सी property से closer property से I hope आप लोगों कोई चीज समझ में आ गई होगी तो यह इसका आंसर क्या आएगा यस इस एडिशन कॉमोटेटिव और नंबर से यह भी हमने देखा था कि A प्लस B करो यह C प्लस T बोलो यह फिल C प्लस T और A प्लस B बोलो तो यह क्या होते हैं कॉमोटेटिव होते हैं कि A प्लस B कर दो यह मतलब इन दोनों को इसको मतलब आपने जैसे महलना पहले इन दोनों को एड कर लिया फिर इसमें A को एड कर रहे है या फिर पहले इन दोनों को कर लो फिर क्या कर लो onnerd 1 को EID कर दो तो क्या होगा आइंगा मतलब यह ऑस आंसर बही में हो उता है क्या होगा यह समझ भी क्या होगाऊँर इच subtraction, commutative and rational numbers, तो क्या subtraction होता है, तो देखो, अगर A minus B करोगे, और B minus A करोगे, तो दोनों सेम नहीं आएंगे, इसका मैं एक एक्जाम्पल से समझा देता हूँ, जिसे 5 minus 3 किया, तो 2 आया, और 3 minus 5 करोगे, तो minus 2 आ रहे, यह दोनों equal आई नहीं रहे, subtraction, associative भी नहीं होता, तो देखो, A minus B minus C दे रखा है, और A minus B minus C, तो देखो, A minus C को add करके, A में से B को subtract करके, C को subtract करना, और फिर B में से C को subtract करके, फिर इसको A में से subtract करना, यह दोनों अलग-अलग case है, मैं एक एक्जाम्पल से समझाता हूँ, 5 minus 3 minus 1 करें, तो पहले इसमें से इसको subtract करो, कितना आएगा, 2 आएगा, फिर 2 में से 1 minus करोगे, तो 1 आएगा, फिर देखो, अब क्या करना हूँ, मैं पहले 3 में से क्या करना हूँ, 1 को subtract करना हूँ, 3 minus 3 minus 1, तो पहले 3 में से 1 को subtract करता हूँ, तो कितना आएगा तो आएगा फर two को क्या करना है five में सा सब्ट्रेक्ट करना है तो कितना आएगा three आएगा तो देखो क्या दोनों रिजल्ट सेम आ रहे है यह दोनों रिजल्ट सेम निहाँ तो मतलब the subtraction तो इसका आउसर क्या आएगा नो या क्या है इसका रिजल्ट क्या आएगा नो अबसके आप आप लोग को समझ में आ गया ओगा आप अपलोगों को यह भी समझ में आ गया होगा कि किसी भी negative का वापस से negative कर देते तो वो वापस क्या बन जाएगा positive बन जाएगा तो इसको भी आप note कर लीजिए इसी के साथ हमारी exercise 1 सी finish होती है next classes से next lectures के अंदर हम लोग exercise 1D के solutions को देखेंगे अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगया तो वीडियो को like कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और चैनल को subscribe जरूर कीजिए तब तक के लिए thank you